गाजयपात की थाना इंदरापुरम इलाके के कनावनी गाओं के पास पुलिस और बदमाशों के बीच मुठ पेड हुई है बतादे कि पुलिस अपनी रोटीन चेकिंग कर रहे थी कि तभी उन्हें दो संदिक्त लोग स्कूटी से आते दिखाए दिये लेहाजा पुलिस ने उन्हें रोकने का इशारा किया लेकिन दोलों बदमाश पुलिस से बचने के लिए भागने लगे और पुलिस पर फाइरिंग शुरू कर दी फारींग होता देख पुलिस ने बचाफ के लिए बदमाशों पर फारींग की जिसमें सन्नी नामक बदमाश के पैर में गोली लगी और वैं घायल होकर सडक पर गिर गया जिसके बदमाश को पास की ही अस्पतार में भर्ती कराया और साथ ही उस पर निगराने रखी जा रही है वही दूसरी और दूसरा बदमाश आकाश का पुलिस ने लगतार पीछा किया और कुछ दूर जाकर पुलिस ने उससे भी गिरफतार कर लिया पराल दोनों बदमाशों पर 25,000 रुपे का इनाम खोशित था मतलब फायरिंग पहले उसने पुलिस पे की, जवावी फायरिंग में उसके पाउ में गोली लगी और दूसरा रक्ती फरार हो गया उसे भी हमारी SOG की टीम ने काफी मुस्तादी के साथ उसे पकड़ा और उसके हाथ से भी उसी समय तमंचा वरामद हुआ जब इनको पकड़ा गया तो उस समय वरामदगी में एक स्कूटर और तमंचे जिंदा कार्तूस वगयरा इनके पास से वरामद हुआ और जब इन दोनों से पूछताज की गई तो ऐसा पता चला कि कवी नगर में जो मडर हुआ था लूट के बाद मारा गया था पंकस धवन नाम के एक शक्स को उसमें इनका हाथ था जो आला कतल यूज हुआ था उसमें आपका पेचकस होता है रिंच वगयरा है हतोड़ा वगयरा है ये भी इनके पास से बरामदगी हुई है और उसका पासपोर्ट और पर्स जो पंकस अपने दोस्त जिसका नाम रिंकू था उसका अप्रेल में उसका भी मर्डर किया था उसमें जिस दिन उसकी तारीक थी पोट में उसी दिन इसका प्लान बना अपने दोस्तों के साथ कि एक और लूट कारित की जाए जिसमें इस पंकस नाम के व्यक्ति की जान गई थी इसके साथ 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 स्कूटी वगएरा और तमंचा और कार्थूज वगएरा इस तरीक में बीटे 19 तारिक को महारिया गाओं की गोशाला में 15 गाओं के शब वा अववस्था को लेकर खबर का बड़ा असर हुआ है मामले में प्रभुक साचीव ने संग्यान लेते हुए लखनाउ से गोशाला के जाच के लिए टीम भेजी जरोंने मोके पर पहुँश कर महारिया स्थित गोशाला का जायजा भी लिया आप देख सकते हैं कि जाच टीम के आने के बाद गोशाला में साफ सफाई और घायल वा बिमार चल रही गायों की मरहम पट्टी वा इलाज शुरू हो गया है जर सब अब यहां पाई हैं गाय के हाला देखरें क्या अभी तक हमको यह लगा है कि फोड़ा सा गाय जो है इनको जो है मैनेजमेंट की व्योस्था जो है फोड़ा सा अच्छा है और इसे थोड़ा और अच्छा कहने की जरूर था इसके लिए हम लोग है सभी पधानी से भी मिलकर सभी जो हम लोग जितने भी यहां के पस्ट अस्पतार के इतने भी अधिकारी और कमचारी गण उनसे मिलकर हम इसकी समिच्छा और जाच भी कर रहे हैं और बहतर से बहतर यहां क्या कर सकते हैं दो दिन पहले यहां तेरा 14 गाई मरी थे हैं। उसके बाद आप आइ हैं। आज दो दिन के बाद कहला दे बेसे हैं। आज अरो दो दिन पहले क्या पुरत है। आज मुझे भेजा घया है है यहां पर प्रमुख छुमधय की अब धेस्चता में, मुझे तो करेंट कंडिशन से और अच्छा क्या कर सकते हैं उसकी लिए भीज़ा गया तो मुझे पिछले दिनों क्या हुआ है उसकी भी मैं भी बात करूँगा चुब मुझे आए बहुत ज्यादा टाइम नहीं हुआ है तो हम उसके बारे में भी आपको बताएंगे लेकिन जादे हम उसके बताने के लिए यदा वो नहीं है यदा हम कोटने टाइम है जादा जानकारी है बॉलिवूट के मश्वूर कॉरियाग्राफर एवं डारेक्टर रैमो डिसुजा की मुश्किले बढ़ गई हैं गाजयबाद जिला नयायले ने उनके खिलाफ गैर जमानती व वारंट जारे कर दिया है कि पैसा लगाने को लेकर कि इनके साथ दुखागड़ी की गई है और उसी प्रक्रण में इनके व्रुद मुकंदा पंजिक्रित कराएं गया है जिसकी विश्टा की जा रहे हैं नमस्कार मेरा नाम सतंदर त्यागी है और मैं कि मैंने एक एक फिलिम में फानिंस किया था जो कि रेमोड उसुजा ने अपने प्रड़क्शन हाउस से बनाई थी और इसने ये मेरे से करीबन पांच करोड रुपे इस फिलिम के लिए लिये थे अब 3,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 क्रोड के 10 क्रोड रोपे दे दूंगा जब फिल्म कंप्लिट हो गई तो बार बार बुलता है भाई मेरा टाइम हो गया तो मरे को आप मेरे पैसे अब रेटन कर दीजे तो इसने काफ़ी बार मांगने के बाद इसने मेरे को बहग लाता रहा कि मैं दूंगा दूंगा भी ये फिलिम आ रही है मेरी ये आ रही है मैं ये करूंगा भी करता हूं रिलीज कर दूंगा ये कर दूंगा मैं पैसे दे दूंगा तो कभी मेरे से मेरे को गोल मॉल करता रहा क्योंकि इसने मेरे से रिस्ते ही ऐसे बनायते जिस अपने गाज-बाद दाना-सयानी-गेट में मुकदमध Thailandahanisya Nagi gare reading और भी जब में थे रज़ रचार्ट पीर मेरे मिनी के छुच हेपकर मेरे को थार्ट कर दी अवाल भून मेरेने से अरुट मेरे कोट सकता पेसे बोले हमार आदमी थे, अधे एके सम्काया अरला टाव का बूले हैं। सुभां पैसे घरहीं मांगेसे तो मैं ओख च्छंपना होगे हो है हुआ अंचल एंड भी अग्यातो दिखता हुआ है अधेकिया हैं करना कहने के बाद उसने मेरे उपर जानने वे हमला भी कराया इसमें मैं बाल बाल बचा उसकी सिकाथ भी मेंने थाना स्यानी गेट अपने SSP गाजेबाद को दी तो तितकाल कारवाई हुई तो इस पे 420 का मुकदमा दर्ज वा फिर उसके बाद इसके उपर 307 120 भी 148 के तहत म और उसने का कोई मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता कि मैं बहुत पावरफुल हूँ मैंने का ठीक है तू पावरफुल होगा अपने छेत्र में मेरे ठीक है लेकिन कानून से बड़ा और तू बड़ा आदमी नहीं है मैं फिर काफी टाइम मेरे को लगा लेकिन आज न्यालय और कानून की जो अच्छी पहल हुई और इसके खिलाब कानून में जो गैर वारंटी जारू इसको गरपतारी वारंटी जारू हो गए हैं तो अब देखिए बाकी कानून में पूरा जो मेरे नियालय से उमीद थी वह पूरी हो जाएगा और यह बहुत जल्द गरपतार हो जाएगा बाकी आप लोगों से मेरे तो यही रिक्वेस्ट है जो आपके आगे है आप उससे छापिए देखिए जैसे भी आपको लगे नमस्कार निवरिया जिले में अपरपुलिस्ट महा निर देशक प्रताप कुमार ने पतरकार वारता के दुरान कहा कि जनपद में अपराध करने वाले जो अपराधी है उनकी लिस्ट को डायनिमिक बनाया जाए और उस लिस्ट में नए अपराधियों को शामिल कारवाय की जाए पासको एक्ट के तहत 10 केश आरेंटिफिकेशन किया गया है जिसमें जल से जल अपराधियों को सजा मिल सके गैंक्ट्चो एक्स के तहत जो भी कारवाई हुई उनकी संपत्ती भी जब्त कर ली जाएगी तो हमारे द्वारा निर्देश दिये गए हैं कि जनपत का जो टॉप 10 की लिस्ट को डाइनमिक बनाया जाए जो टॉप 10 के अपराधी हैं जिन पर कारवाई हो गई है उनको निकाल कर नए अपराधियों को सुची में शामिल करके उन पर आरवाई कारवाई होती रहे इस तरह ये टॉप 10 की लिस्ट डाइनमिक होती जाएगी इसी तरह जो जगन्य अपराध कर चुके हाड़ेंड क्रिमिनल्स हैं उनके खिलाव जो केसस हैं उसकी प्रोसिक्यूशन तवरित गती से एक्सपडाइट किया जाए तो हमारा मॉनिटरिंग सेल एस पी ऑफिस में बना हुआ है मॉनिटरिंग सेल ने अल्रडी चिन्हित कर लिया है जिन केसस को हमें आगे बढ़ाना है तो इस सम्बंद में बरेली में आज 101वे और सवार रजवी के मोके पर नवल्टी चुराहे से समासेवी जहीर एहमत की ओर से 10 मुफ्त इरिक्षा की शुरुबात की गई जिसको जेसी पालिवाल हाजी जावेद खान नासिर कुराशी ने हरी जंडे दिखा कर रवाना किया ये रिक्षा 24 खंटे उपलब्द रहेगी जाहिनों को मुक्त लेकर आएंगे और मुक्त पहुचाएंगे जाना जो भी जाहिनीन आना चाहते हैं इसमें पेटकर आपना सफ़र कर सकते हैं ये कितने घंटे चलेंगे ये तीन दिन 24 खंटे जादी रहेंगे ये उदू सुभानी मिया की सर्पस्ति में रहेंगे और आज जैसा आपको मालूम है कि उट्रजबी का आगाज होने वाला है शाम को पाज बजे सुभानी मिया साभ अपने दस्ते मुबारक से इस्लाविया मुफ्ती आजर एसन रजाखा साब जो जड़गा के सजादन अचीनिया उनकी तरफ से तमाम जगाउ से जुलू सुभ हो चुके है आज पच्छंपुशाए का जुलू साजम नगास है ठलिया निजाबत का से इस्लाम ये कराम में पहुँचेएगा अच्छंपुशाएगा जाहिरीन पूरे देश और दिम्या के जाहिरीन ने आपर आए हुए है यहां पर जो निश्व किसे वाए रॉस्टर्ड जो एलेक्टिक पिल्ट्रा है उन्होंने कहा कि हम जो बाहर से जारीन आ रहे हैं और यह 500 से कारिकन जाहिर एमसाथ कर रहे हैं जाहिर एक बहुत अच्छे समाथ से भी हैं और आपके साथ एक बहुत अच्छे एंकर हैं उनकी ओर से हम लोगों की ओर से जायरिजिक किया गया कि बहार के आने वाले किसी विट्टी को कोई भी आये उसको कोई तक्लिक ना हो इसके लिए जो लोग अलाजरत के दरबार तक जाएं एक ना चाहिए वजी जैना चेहले यहां परएज में शासन द्वारा नेउक्त नोडल पुलिस अधिकारी पुलिस महानिरक्षक श्रीमती पंजा चुहान द्वारा कस्भा जर्वल रोड में संभात व्यक्तियों के साथ मीटिंग की गए जिसमें बहराईच पुलिस अदिक्षर डॉक्टर गॉरफ ग्रॉवर शेचा अधिकारी कैसर गंच आधी लोग मुझूद रहे जनपुत हापुट के सिंभावली शेत्र के अंत्रकत आने वाले कस्पा बक्सर में खल चोरी का व्यपार करने वाले दिनेश कुमार से डरा धमका कर फोन पर दस लाकी रंगदारी मांगने वाले को सिंभावली पुलिस ने चेकिंग के दुरान डिबाई नानपुर मांग से नरेदर निवासी पुपाई थाना गड़ मुक्तवेश्वर को एक 315 बोर्ट तमंचा दो जिन्दा कार्टूस के साथ गिरफ्तार कर लिया है वही पूछताच में गिरफ्तार युवक ने सिंभावली कस्पा बक्सर में खल चुनने का व्यपार करने वाले दिनेश कुमार से रंगदारी मांगने की भी बात सविकार की है पुलिस जाज में नरेद्र पर नो मुखत में गड़ को तुवाली में अपराधिक संगीन धाराओं में दर्च है इसका एक साथी अभी फरार है जिसकी सरगर्वी से पुलिस तलाशी कर रही है